कैसे हो आप लोग और क्या हाल चाल और कैसी चल रही है आपकी पढ़ाई? मुझे उम्मीद है बहुत अच्छे तरीके से पढ़ रहे होगे। आज हम class 10th biology में आज हम जो पढ़ने वाले हैं बहुत इंपॉर्टेंट सा टॉपिक है जैव विकास। इसके बारे में हम लोग यहाँ पे डार्विनवाद के बारे में भी पढ़ेंगे, है ना। डार्विन किस जहाज़ से घूमने गए थे। उसके पहले कुछ बीटल भृंग वाला कॉन्सेप्ट है उसको पढ़ेंगे और उसके बाद में हम लोग हैरल्ड यूरे और यूरे और मिलर का प्रयोग भी पढ़ेंगे। सारा कुछ आज बहुत इंपॉर्टेंट ये वीडियो होने वाला है और यहाँ से आपके एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ढेर सारे क्वेश्चन बनने वाले हैं। और ये चैप्टर बहुत ही ज़्यादा मतलब क्यूरियस चैप्टर है जी, बिल्कुल जानने वाला चैप्टर है। क्या मज़ा आने वाला है इस चैप्टर के अंदर, भाई अंदर ही चल के देखेंगे। सबसे पहले हम लोगों में टॉपिक मुझे लगता है मैं एवोल्यूशन पढ़ा दूँ, लेकिन एवोल्यूशन, हाँ सबसे पहले हम लोग पढ़ेंगे विकास, एवोल्यूशन। हेडिंग आप लोग बना सकते हो, ना बनाओ तो कोई बात नहीं। विकास, विकास को इंग्लिश में बोलते हैं एवोल्यूशन। आप कल्पना करिए कि जब सबसे पहले साइकिल बनी होगी तो कैसी साइकिल थी वो, बस आपको कल्पना करनी है कैसी होगी। ना उसमें चैन रही होगी, ना पैडल रही होगी, ना ब्रेक रहा होगा। जैसे दो पहिए थे बस वो चल रही थी। The bicycle करके एक सेवन्थ या एट में एक चैप्टर भी है। अब उस साइकिल में देखिए थोड़ा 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 क्रमिक परिवर्तन हो रहा था, है ना, लगातार उसमें थोड़ा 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 परिवर्तन हो रहा था। और आज रिजल्ट देख सकते हैं आप मॉडर्न साइकिल का, जिसमें गियर भी होते हैं। अब आप कल्पना करिए कि जब बाइक बनी होगी तो कैसी, पहली बाइक कैसी रही होगी। आज की बाइक के, के मतलब कंपेयर में कंपेयर करिए कि आज की बाइक कैसी है, पहले कैसी रही होगी। तो आखिरकार ये कैसे हुआ? क्या तुरंत हो गया? क्या तुरंत हो गया कि पहले ऐसी थी, कल बिल्कुल स्मार्ट बाइक निकल आई? ऐसे नहीं हुआ ना, कितने सालों लग गए, छोटा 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 परिवर्तन करते गए, तब जाकर के क्या हुआ, एक अच्छी बाइक, एक स्मार्ट बाइक का विकास हुआ। हम इसे अच्छी नहीं कहते हैं, मतलब कहते ठीक ठाक बाइक है, है ना, क्योंकि क्या पता हमसे जो आगे वाली जनरेशन में ये बाइक भी जाए, क्या पता ये और स्मार्ट हो जाए और हाईटेक हो जाए, कहा नहीं जा सकता ना, क्योंकि इसमें लगातार परिवर्तन हो रहा होता है। तो इसी तरह हम लोग विकास को भी आइडेंटिफाई करते हैं, विकास को भी ऐसे ही हम डिफाइन करते हैं कि जीवों में उनकी जनन कोशिका के अंदर होने वाला क्रमिक परिवर्तन ही विकास कहलाता है। जनन कोशिका मतलब उनके डीएनए के अंदर होने वाला परिवर्तन ही विकास कहलाता है।
जनन कोशिका वही होती है, डीएनए और आरएनए, डीएनए होती है, है ना। जनन कोशिका मतलब शुक्राणु और अंडाणु के अंदर जो परिवर्तन होता है, उसी के बाद जो नया रिजल्ट बन के आ जाता है उसी को बोलते हैं ये एवोल्यूशन हो रहा है, धीरे धीरे विकास हो रहा है। जैसे मनुष्यों का विकास बोलते हैं, कोई बंदर से हुआ, कोई चिंपैंजी से हुआ, कोई बोला कहाँ से हुआ, तो कहीं कैसे हुआ, वही ऐसे ऐसे बदलता गया, बदलता गया, बदलता गया, बदलता गया। आज देखो बिल्कुल है ना, अच्छे अच्छे लोग खड़े होते हैं सामने। तो इस तरह करके विकास हुआ। तो क्या विकास की डिफिनीशन क्या लिखेंगे कि जीवों में होने वाला पीढ़ी दर पीढ़ी क्रमिक परिवर्तन ही विकास होता है, विकास कहलाता है, है ना। जीवों में होने वाला पीढ़ी दर पीढ़ी क्रमिक परिवर्तन, क्रमिक परिवर्तन मतलब वो परिवर्तन लगातार हो रहा होता है, ठीक है। वो परिवर्तन क्या होता है, लगातार होता है। क्रमिक परिवर्तन ही विकास यानी कि एवोल्यूशन कहलाता है। इस विकास से क्या होता है, तो सबसे पहले हमारे पास क्या रहेगा, सरल जीव होता है, है ना। सबसे पहले बाइक साइकिल कैसी रही होगी, सरल साइकिल, बिल्कुल सिंपल साइकिल रही होगी, बस वैसे पाया रहता होगा, उसको पीछे से ऐसे कोई ठेलता होगा तो वो चलती रही होगी। आज की डेट में क्या है, साइकिल में तुम बैठे ऐसे पैडल मारे, साइकिल चल दी, खूब स्पीड से चल दी, गियर बदल दिए, ब्रेक मार दिए। पहले के साइकिल में तो ऐसा था नहीं। तो सरल उसके अंदर क्या हुआ, उस पहले की साइकिल में धीरे धीरे विकास हुआ, है ना। लोग करते गए, उसका विकास करते गए, इंजीनियर मैकेनिक्स बनाते गए, उसको बनाते गए। आज की डेट में देखो हाईटेक साइकिल। इसलिए सरल जीव के अंदर क्या होता है, जिससे वो जटिल जीव बन जाता है। तो सरल जीव के अंदर क्या होता है बताओ, तो सरल जीव के अंदर विकास होता है। क्या होता है, विकास, जिसके कारण से जो सरल जीव होता है वो जटिल जीव में परिवर्तित हो जाता है। जैसे आज का देखो, आज के जो मानव हैं देखो कैसे बिल्कुल अच्छे अच्छे दिखते हैं, है ना। अभी जब आप मानव का इतिहास पढ़ोगे क्लास ट्वेल्थ में कि मानवों का विकास कैसे हो, क्रोमैग्नॉन मानव है ना, और ऐसे ही बहुत ढेर सारे मानव आपको मिलेंगे, नियंडरथल मानव, ये मानव, वो मानव, काला मानव, है ना, ऐसे करके जावा मानव, है ना। तो ऐसे करके जब आपको मिलेंगे तो आप वहाँ पे देखोगे कि भैया बहुत विकास हुआ है इनमें, बहुत ढेर सारे प्रकार के मनुष्य थे, है ना। जो विकास की जो प्रक्रिया है, जो विकास है, वो कोई आज से नहीं होता आ रहा है, है ना। जैसे क्या साइकिल आज से कल तुरंत बन गई क्या हाईटेक साइकिल? आपने बोला नहीं भैया, कितने दिन लग गए, बहुत सालों लग गए। तो मैंने बोला कि जो विकास होता है वो लाखों वर्ष से होता आ रहा होता है, है ना। विकास कोई एक दिन की प्रक्रिया नहीं है, कोई सरल प्रक्रिया नहीं है, बहुत जटिल प्रक्रिया है और एक दिन में नहीं हो जाती है, लाखों वर्ष से होती आ रही होती है विकास की प्रक्रिया। विकास की प्रक्रिया से क्या होता है, जब विकास होता है तो क्या होता है, जटिल जीव का विकास होता है या फिर नई जाति का उद्भव होता है।
नई जाति का भी उद्भव हो सकता है। जैसे साइकिल बनी, साइकिल के बाद देखो बाइक बन गई, बाइक एक अलग जाति की हो गई, इलेक्ट्रिक बाइक बन गई, स्कूटर बन गया, है ना, ये सारी चीज़ें अलग जाति की, अलग जाति का विकास हो जाता है, है ना। सबसे पहले तो साइकिल ही बनी होगी ना, दो पहिए पे चलने वाली। एक सेवन्थ या एट्थ में इंग्लिश का कोई चैप्टर है द बाइसिकल करके, उसमें सब बाइसिकल के बारे में बताया गया। जब मैं सेवन्थ में तब मुझे अभी को याद आ रहा है, तो आप लोग पढ़े हो तो उसको याद करके नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हो, बताओ। इसमें बाइसिकल हुआ करती, दो पहियों मतलब पहिया की, उसमें लकड़ी का पहिया वगैरह होता था, ऐसा कुछ सीन था उसमें। अगर समझे वमझे हो तो बता दो नीचे कमेंट बॉक्स में। तो यही था कि सरल जीव से जटिल जीव का विकास होता है, इसमें नई जाति का, नई जाति का उद्भव होता है, नई जाति बन जाती है। इसके बाद क्या होता है, विकास। विकास कोई एक दिन में होने वाली प्रक्रिया नहीं होती है, विकास धीरे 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 निरंतर होने वाली प्रक्रिया होती है क्या, विकास। ठीक है, तो ये था एवोल्यूशन के बारे में, विकास के बारे में। अब हम लोग पढ़ेंगे हमारे एनसीईआरटी में पेज नंबर एक सौ बासठ में कुछ वो दिए गए हैं, है ना, मिटाते नहीं हैं। बताया गया पहला, मतलब ये वो किया गया, इसको क्या बोलते हैं यार, मतलब एक प्रकार का वो किया गया है क्या, प्रयोग, प्रयोग ये स्थिति यार, प्रयोग, हाँ प्रयोग एक प्रकार से किया गया है, है ना, बताया गया है। देखते हैं फर्स्ट नंबर प्रयोग। इसमें बोला गया कि एक झाड़ी थी, जंगल था। जंगल कैसा होता है, हरा होता है, हरा जंगल था। उस हरी जंगल में रेड कलर के भृंग रहते थे, रेड कलर के बीटल रहते थे। ये देखो रेड कलर के ये बीटल है, है ना, हरे पेड़ में रेड कलर के बीटल रहते थे। तो यार ये बताओ, ये यहाँ पे कौवा है, है ना, ये कौवा है। तो जब कौवा ऊपर से देखता था हरा में लाल, जैसे ये हरा कपड़ा है और ये लाल है, तो देखो दिख रहा है ना, लेकिन अगर हरे में हरा रंग का चीज रखा होगा तो दिखेगा नहीं दिखेगा। तो क्या हुआ, इन बीटल के अंदर, ये जो बीटल है इसको भृंग बोलते हैं, बीटल के अंदर क्या होता है, लैंगिक जनन होता है। अब हमको पता है कि लैंगिक जनन में क्या होता है, जब लैंगिक जनन होता है तो उस जीव में विभिन्नता आती है। विभिन्नता, विभिन्नता किसके अंदर होती है, वो जीन के अंदर होती है, है ना। तो इस बीटल के अंदर क्या हुआ, लैंगिक जनन के अंदर हो गई विभिन्नता। और ये विभिन्नताएं क्या होती हैं, ये विभिन्नताएं पीढ़ी दर पीढ़ी चलती हैं, पीढ़ी दर पीढ़ी। तो इधर से कौवा क्या था, लाल बीटल को खा रहा था, लेकिन विभिन्नता कुछ ऐसी हुई कि नेक्स्ट मतलब कुछ दिनों में इन्हीं लाल बीटल से एक हरे बीटल का निर्माण हो गया। दो तीन, ये देखो, एक इसमें से विभिन्नता हुई और उस विभिन्नता से एक हरे बीटल का निर्माण हो गया। अब क्या था, कौवा बिल्कुल लाल बीटल को, लाल बीटल को खा रहा था, ढूंढ ढूंढ के खा रहा था। धीरे धीरे क्या हुआ, ये लाल बीटल की कमी होती गई और हरे बीटल बढ़ते गए, है ना। देख लो हरे बीटल कितने हो गए, लाल बीटल ये दो बचे। अब कौवा देखा दो लाल बीटल अभी और दिख रहे हैं, हरी झाड़ी में लाल बीटल दिख रहे थे, कौवा गया फिर काऊ काऊ खाया। अब बीटल बड़े आराम से सो रहा था, तो हरा बीटल था, देखता था यार लाल बीटल से दोस्ती हुई और उसका दोस्त कल मिल ही नहीं रहा है। तो हरा वाला बीटल सोचता था कि यार भाई चला कहाँ गया, कहाँ चला गया, उसे क्या पता कौवा उसका शिकार किए जा रहा है। हरे वाले को तो कुछ पता ही नहीं था। धीरे धीरे करके क्या हुआ, वहां पर कौवे ने लाल बीटल को खा डाले। वहां पे कौन बीटल बचे अब, तो वहां पे केवल हरे बीटल अब बचे। बीटल को हिंदी में भृंग बोलते हैं, याद रखना, है ना। इनके पैर भी हैं नीचे, ये देखो ऐसे करके, है ना, ये भी देख लेना, सजा लेना जो भी है, है ना। तो हरे बीटल वहां पर बचे। तो ऐसा क्यों हुआ, जो है कौवा जो था ये प्राकृतिक चयन हो रहा था, इनका प्राकृतिक चयन हो रहा था। और वो चयन कौन कर रहा था, कौवा कर रहा था, है ना। जो प्रकृति में रहने के योग्य है वही प्रकृति के अंदर रहता है। ये प्राकृतिक चयन हो रहा था, कौन कर रहा था, कौवा कर रहा था। लेकिन इन बीटल के अंदर जो परिवर्तन आया था जीन के अंदर, वो जीन के अंदर परिवर्तन था, वो विभिन्नता थी जो पीढ़ी दर पीढ़ी चल रही थी, है ना। अगर विभिन्नता आ गई और वो निरंतर पीढ़ी दर पीढ़ी चलने लगी तो, तो गेम सज गया, है ना। तो इससे निष्कर्ष क्या निकला कि प्रकृति अच्छे गुणों वाले जीवों का चयन करती है, है ना। इसके लिए हरा जो वो था, हरा बीटल था, कौन था, हरा बीटल, वो अच्छा गुण माना गया। क्यों? क्योंकि हरे बीटल को हरे पत्ते के अंदर देखना मुश्किल था, कौवा नहीं देख पाता था, इसलिए हरे बीटल को वो नहीं खा पाता था। लाल बीटल को देख लेता था, आसानी से जाता था, शिकार करके भोजन बना लेता था लाल वालों को। तो जितने भी ललके बीटल थे वो सब मर गए और जो हरे बीटल थे वो जिंदा हो गए। तो प्रकृति क्या करती है, वो अच्छे गुणों वाले जीवों का, है ना, अच्छे गुणों वाले जीवों का चयन करती है। तो ये फर्स्ट आपका प्रयोग था, है ना, ये समझ गए। सेकंड प्रयोग क्या है, इसी में समझा दूं क्या, इसमें लिख लेना, प्रकृति, प्रकृति अच्छे गुणों वाले जीवों का चयन करती है, ठीक है। यहां पर आपका एनसीईआरटी देख लो क्या लिखा है कि जीन ही लक्षण का नियंत्रण करते हैं। ये जो जीन, मतलब जो इसके अंदर जीन क्या करते हैं, जीन ही लक्षण का नियंत्रण करते हैं और इसके जीन में ही हरा रंग भर गया था। तो अब हरे जीव, अब ये हरा रंग वाला बीटल भी लैंगिक जनन करने लगा और अपनी संख्या को बढ़ाने लगा, है ना। लाल बीटल खत्म हो गए। तो क्या होता है कि विभिन्नताएं, प्रथम परिस्थिति में विभिन्नताएं बनी और हरे जीव का विकास हुआ, यह प्राकृतिक चयन होता है। हम देख सकते हैं कि प्राकृतिक चयन कौवों द्वारा किया गया। जितने कौवे अधिक होंगे उतने लाल भृंग शिकार बनेंगे तथा जितने समष्टि में हरे भरे भृंगों का अनुपात और संख्या बढ़ जाएगा, है ना। लाल बीटल अगर खा जाएंगे तो हरे वाले जो भृंग हैं, हरे वाले बीटल हैं, उनका अनुपात बढ़ जाएगा, बिल्कुल बढ़ जाएगा भैया। लाल खत्म हुए तो हरे बढ़ गए, है ना। ये प्राकृतिक चयन भृंग समष्टि से विकास की ओर ले जा रहा है, है ना। ये जो भृंग समष्टि है, समष्टि मतलब जीवों का समूह है, उसको विकास की तरफ ले जा रहा है कौन? प्राकृतिक चयन। यह भृंग समष्टि की अनुकूल दर्शा रहा है जिससे समष्टि पर्यावरण में और अच्छी तरह से रह सके। अब ये जो हरा बीटल है, हरा बीटल है वो पर्यावरण में बिल्कुल अच्छे तरीके से रह रहा है, खा रहा है, उसका विकास हो रहा है, ठीक है। सेकेंड पॉइंट क्या होता है? सेकेंड पॉइंट में फिर बीटल वाला काम शुरू होता है। कौन सा बीटल था? फिर था ललका बीटल, है ना। लाल बीटल से फिर शुरू होता है। ये था ललका बीटल। ललका बीटल के अंदर फिर से लैंगिक जनन हुआ, विभिन्नता आ गई और बन गया ए नीलका बीटल। ये एक बन गया नीलका, है ना। अब नीला यार गलत ही कर देते हैं, इसको नीला सही करते हैं। बन गया नीला बीटल और बाकी बने रहे लाल बीटल। तो इन दोनों को कोई दिक्कत नहीं थी, दोनों रह रहे थे, अपना वो होता गया, है ना। दोनों शादी वादी करते थे, लैंगिक जनन करते थे भाई, तो बच्चे पैदा करते गए, तो नीले बीटल भी हो गए ठीक ठाक, है ना। ये देखो, ये देखो, मतलब ठीक ठाक हो गए नीले बीटल भी, और उनकी लाल बीटल से कोई दुश्मनी नहीं थी, लाल बीटल को कोई कुछ दिक्कत नहीं था, है ना। तो क्या था कि लाल बीटल अपना कॉलोनी में रह रहा था ना, लाल बीटल ने अपनी अलग कॉलोनी बना ली कि ये मेरी कॉलोनी है, इधर मैं रहूँगा। लाल बीटल यहाँ रह रहा था। अचानक से एक दिन क्या हुआ, और इधर हरा बीटल भी रह, नीला वाला बीटल भी रहता था, उसकी प्रजाति भी रहती थी, नीला बीटल भी अपना बचवा वचवा यहीं रखता था। एक दिन क्या हुआ, उसी झाड़ी में, जिस झाड़ी में ये लोग रहते थे, उसी झाड़ी में, ये प्राकृतिक चयन नहीं है, है ना, ये अनुवांशिक विचलन है। अनुवांशिक विचलन के द्वारा ये पहले लाल बीटल था।
लाल बीटल, फिर ये नीला बीटल बना, है ना। और ये कोई अच्छा गुण नहीं, अच्छा लक्षण नहीं, सामान्य है, ठीक है। अचानक से क्या हुआ, एक हाथी आ जाता है और अपना पैर वैर रख के वहां बिल्कुल मार डालता है सबको। अब हाथी आएगा झाड़ी में ऐसे गम गम पैर रखेगा, उछलेगा, कूदेगा, भागेगा। ललका बीटल ऐसे खा के मौज कर रहा था, लेटा था, सो रहा था। नीलका बीटल भी ऐसे सो रहा था अपने घर में, टीवी भी चला, कार्टून वार्टून देख रहे थे बीटल के बचवे लोग। हाथी आया, घम घम रखा पैर, मार डाला सबको। जब सबको बीटलवा को मार डाला तो क्या हुआ, लाल बीटल की पूरी प्रजाति खत्म हो गई, खत्म हो गई। अब किसकी प्रजाति बनी, नीले बीटल की। दो ठो नीले बीटल बचे, खूब रो रहे थे, मम्मी मम्मी मेरी मम्मी मर गई, पापा मर गया, आमा करके रो रहे थे खूब। फिर नीले बीटले दोनों में आपस में शादी कर लिया, फिर किया लैंगिक जनन। अब फिर बीटल चाचा अपना समुदाय बना डाला, बिल्कुल गहरा समुदाय, है ना। जैसे जापान में परमाणु बम गिरने के बाद जापान बिल्कुल प्रगति की ओर चल पड़ा, है ना। तो नीला बीटल की फिर प्रजाति बन गई। तो ये जो था ये प्राकृतिक चयन नहीं है, ये क्या है, ये जेनेटिक ड्रिफ्ट है, ये आनुवांशिक विचलन है, है ना, आनुवांशिक विचलन है। ये प्रकृति के द्वारा कुछ नहीं किया गया है, है ना, कि प्रकृति इसके अंदर कुछ कर रही थी। ये अनुवांशिक अपवाद का सिद्धांत भी है, हम इसे ऐसे भी बोल सकते हैं कि ये अनुवांशिक अपवाद का सिद्धांत है, है ना। अनुवांशिक विचलन क्या होता है कि बिना अनुकूलन के, है ना, कोई अनुकूलन नहीं हो रहा, कोई भी अडॉप्टेशन नहीं हो रहा है, बिना अनुकूलन के विभिन्न जाति मतलब विभिन्न लक्षण उत्पन्न हो जाना ही क्या कहलाता है, अनुवांशिक विचलन कहलाता है। तो ये एक अनुवांशिक विचलन का एग्जाम्पल है। किसका एग्जाम्पल है, अनुवांशिक विचलन का। आपके देखिए एनसीईआरटी में क्या लिखा है कि भैया दुर्घटना हो गई है ना, सम, छोटी समष्टि में दुर्घटना किसी जीन की आवृत्ति को प्रभावित कर सकती है। जो छोटी समष्टि है उसके अंदर दुर्घटना हुई और पूरी जीन को ही प्रभावित कर डाली, इसके लाल वाला जीन खत्म हो गया, है ना। तो ये किस, किस, किसका किसका एग्जाम्पल है, अनुवांशिक विचलन का, अनुवांशिक अपवाद का ये सिद्धांत है। इसमें यही पूछा जाएगा क्या ये लक्षण अच्छा वाला लक्षण था, प्रभावी लक्षण था, तो ऐसा ही लक्षण नहीं था ये, ठीक है। क्या हुआ कि जो बिना किसी अनुकूलन के विभिन्नता उत्पन्न कर सकता है, ये कि बिना किसी अनुकूलन के ही विभिन्नता उत्पन्न कर सकता है, इसलिए इसको बोलते हैं ये अनुवांशिक विचलन होता है। अब देखिए, अब तीसरी स्थिति में क्या हुआ, अब जब हाथी आया तो सब लाल भृंग मर गए, नीले भृंग बच बच गए, और धीरे धीरे नीले भृंग की समष्टि बढ़ने लगी और यही नीले भृंग उस झाड़ी में अधिक हो गए। अब हाथी तो ढूंढ के चला गया दूसरे के पास, अपने घर चला गया, एक दिन आया था बस।
अब तीसरा पॉइंट आता है, यहीं पे हो जाएगा क्या तीसरा पॉइंट। ये बीटल है, समझ ले, बीटल भृंग होते हैं बिल्कुल, उसमें लाल लाल बिल्कुल मस्त से अच्छे अच्छे लगते हैं। तीसरा क्या है, बिल्कुल सिंपल है, समझ लो इसको भी। एक पत्ती थी, इस पत्ती में बीटल रहते थे। अब बीटल का कोई कलर लाल कलर के रहते थे, ये बीटल थे, ये छह बीटल रह रहे थे, है ना। इस पत्ती के अंदर क्या हुआ, पादप रोग लग गया, पादप रोग लग गया। तो बीटल अभी देखो हट्टे कट्टे हैं ना, जब इस पत्ती के अंदर पादप रोग लगा तो ये पत्ती मुरझाने लगी, तो बीटलवा ऐसे हो गए, ये देखो बिल्कुल पतले पतले, है ना, क्या हो गए, बीटल जो है कुपोषण हो गए, कुपोषण के शिकार, कुपोषित हो गए, कुपोषित रहे खूब दिन तक, पादप में रोग वोग लगता रहा। फिर पादप ने रिकवर किया और पादप की पत्तियां अब अच्छी बनने लगी बहुत दिन बाद। तो क्या हुआ, जब बीटल फिर वो पत्तियों को खाया तो बीटल फिर मोटका हो गया, ये देखो मोटा गया बिल्कुल, है ना। बीटलवा जब उन पत्तियों को खाया तो फिर बीटल मोटा हो गया। तो धीरे धीरे क्या हो गया, लेकिन इनके जीन के अंदर वो नहीं घुसा था, जो कुपोषण था वो जीन के अंदर नहीं घुसा था, यानी कि खाना कम मिल रहा था पतले हो गए, खाना ज़्यादा मिलने लगा मोटे हो गए। ये तीसरी स्थिति थी कि क्योंकि यह जीन ही लक्षणों को नियंत्रित करते हैं और जीन के अंदर ये लक्षण नहीं गया था, अतः हम कह सकते हैं कि किसी समष्टि के कुछ जीन की आवृत्ति पीढ़ियों में बदल जाती है। यह जैव विकास की कल्पना का सार है, है ना। जीन का जो विकास, जीन के अंदर जो लक्षणों का नियंत्रण होता है वही जाके आगे पहुंच जाता है, इसलिए इसको बोला जाता है। तीसरी स्थिति में क्या हुआ, देखो एनसीईआरटी क्या लिखता है भैया, एनसीईआरटी गजब का लिखता है, समझ में एक बार ना आएगा, पल्ले ना पड़े, दोबारा से पढ़ना पड़ेगा। एनसीईआरटी लिखता है तीसरी स्थिति में देखिए, इसमें भृंग समष्टि बढ़ाना प्रारंभ करती है, है ना। जो बीटल है वो समष्टि बढ़ाना मतलब बच्चे पैदा करना प्रारंभ करती है। झाड़ियों में पादप रोग लग जाता है, भृंगों के लिए पत्तियां कम हो जाती हैं, परिणामतः भृंग अल्पपोषित रह जाता है। मतलब जब पादप रोग लगा तो भृंग कुपोषित रह गया। भृंग की औसत भार में अपेक्षाकृत कमी आ गई। कुछ वर्षों बाद इस स्थिति में भृंग ने कुछ पीढ़ियों के उपरांत जब पौधे का रोग समाप्त हो जाता है, भोजन की पर्याप्त मात्रा में उपलब्ध हो जाती है, तब भृंगों के भार में क्या परिवर्तन आएगा, आप विचार कीजिए। ये बोला है एनसीईआरटी ने। तो भैया हमने तो विचार कर लिया है कि जब पादप रोग के अंदर ये चीज़ें हो जाती हैं, है ना, पादप रोग हुआ, खाया, पतला हो गया। अब जैसे कोई व्यक्ति है, खाना उसको कम दो पतला हो जाएगा, दुबला पतला हो जाएगा मेरी तरह। खाना उसको अच्छा देने लगो, खूब नींद देने लगो, खूब उसको मौज मस्ती कर, कराने लगो, फिर मोटका हो जाएगा। ये बिल्कुल सिंपल है यार, स्वाभाविक है। तो ये था बीटल वाला पॉइंट।
एक दूसरा पॉइंट है उपार्जित और अनुवांशिक लक्षण। चैप्टर शुरू होने से पहले मैंने आपको बताया था। देखो बिल्कुल सिंपल है, इसको समझ लो। उपार्जित लक्षण क्या होते हैं? जैसे मैंने अपने नाक को छिदवा लिया, कान को छिदवा लिया, ठीक है, और क्या किया, और जैसे मैंने सर्जरी करवा ली, या फिर मैं पहलवान बन गया, मोटा ताजा हो गया, है ना, या फिर मैं खूब काला था, खूब मैंने पाउडर वाउडर लगा लिया, तो क्या मेरा बचवा का कान छेदा पैदा होगा, नाक छेदा पैदा होगा? क्या मेरा बचवा पहलवान होगा? क्या मैं कलुआ था, पाउडर वाउडर लगा तो क्या मेरा बचवा गोरा होगा? नहीं होगा। जो उपार्जित लक्षण होता है वो शरीर में बाहर से जो लक्षण हम लेते हैं वो होते हैं उपार्जित लक्षण। जैसे हमने अपने बाल को कटवाए, दाढ़ी को सेट करवाया, है ना, इसके बाद क्या था, इसके बाद हमने नेल्स को अपने काटे, नाक छिदवाएं, कान छिदवाएं, सर्जरी करवाएं, पाउडर वाउडर लगा के अपने आप को गोरा कर लिए, ये सब उपार्जित लक्षण होता है। लेकिन पहलवान का बच्चा पहलवान क्यों नहीं पैदा होता है बताओ? क्योंकि पहलवानी का जो गुण है वो उसके शरीर के कोशिकाओं में हुआ है, ना कि उसके जनन कोशिकाओं में। जो उपार्जित लक्षण होता है वो शारीरिक कोशिकाओं में परिवर्तन होता है। और एक दूसरा है आपका उपार्जित और अनुवांशिक लक्षण। अनुवांशिक लक्षण पीढ़ी दर पीढ़ी होता है, या अनुवांशिक लक्षणों को एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी ले जाता है। अनुवांशिक लक्षण में क्या होता है, जब इसमें परिवर्तन होता है तो क्या होता है, अनुवांशिक लक्षण में यदि परिवर्तन होता है तो वो जनन कोशिका के अंदर परिवर्तन होता है। अगर जनन कोशिका यानी कि शुक्राणु और अंडाणु के अंदर कोई भी परिवर्तन हो गया तो समझ लो वो अनुवांशिक लक्षण के अंदर चला गया, अनुवांशिक लक्षण बदलेगा। तभी तो कुछ बच्चों के अंदर पूंछ निकल आती है, नहीं तो हमारे अंदर पूंछ तो निकलती नहीं अब। तो ये होता है अनुवांशिक लक्षण। अनुवांशिक लक्षण जैसे आपकी आंखों का रंग कैसा होगा, आपके स्किन का कलर कैसा होगा, आप मेल होंगे या फीमेल होंगे, ये सब अनुवांशिक लक्षण पर डिपेंड करता है। आपका ब्लड ग्रुप क्या होगा, आपके बालों का कलर कैसा होगा, ये सब अनुवांशिक लक्षण होते हैं। ये अनुवांशिक लक्षण किसके अंदर परिवर्तन होता है? डीएनए के अंदर जब परिवर्तन होता है, है ना। अनुवांशिक लक्षण किसमें होता है? डीएनए में होता है, डीऑक्सीराइबोस न्यूक्लिक शर्करा, पहले ही मैंने बताया था। चलिए ये समझ गए उपार्जित और अनुवांशिक लक्षण। अब हमारा अगला टॉपिक है, इसको मिटा दूं मैं, चलिए मैं हट जाता हूं, लिख लीजिए।
अब हमारा अगला पॉइंट है चार्ल्स रॉबर्ट डार्विन। डार्विन का पूरा नाम क्या होता है, क्या है मतलब? डार्विन का पूरा नाम है चार्ल्स रॉबर्ट डार्विन, है ना। पिंटू चिंटू रिंकू पिंकू कुछ नहीं नाम है, नाम याद रखना, चार्ल्स रॉबर्ट डार्विन। इन्होंने क्या किया था, चार्ल्स रॉबर्ट डार्विन ने 22 वर्ष की उम्र में इन्होंने समुद्री यात्रा की थी, है ना। चार्ल्स रॉबर्ट डार्विन एक प्राकृतिक वैज्ञानिक थे, है ना। इनके फादर एक एडवोकेट थे, तो डार्विन को भी एडवोकेट बनाना चाहते थे। लेकिन क्या होता है कि एक M H S Beagle, M H S Beagle नामक समुद्री जहाज में, समुद्री जहाज में इनको यात्रा करने का मौका मिल जाता है और फिर ये एक वैज्ञानिक बन जाते हैं, है ना। तो ये जब समुद्री जहाज में यात्रा करते हैं तो दक्षिण अमेरिका के अंदर और ढेर सारे महाद्वीपों की ये यात्रा करते हैं। एक, एक गैलो, गैलोपेगस महाद्वीप है, वहाँ पर भी जाते हैं, बहुत ढेर सारे महाद्वीप में जाते हैं। और जीवों का विकास कैसे हुआ, जीवों में परिवर्तन कैसे है, लक्षणों की उत्पत्ति कैसे हो रही, इस चीज़ को ये अध्ययन करने गए थे। और बहुत बड़ा सा जहाज था, इन्होंने चार पाँच साल उन्होंने उसमें यात्रा की। जहाज अक्सर पूछा जाता है किस जहाज में गए थे, तो बीगल नामक जहाज में गए थे। और पाँच वर्ष बाद जब ये पाँच वर्ष तक इन्होंने दक्षिण, ए, दक्षिण अमेरिका और अन्य महाद्वीप पर डार्विन यात्रा करते रहे, घूमते रहे, टहलते रहे और जैव विकास को ये समझते रहे। किसको समझने गए थे डार्विन? जैव विकास को, कि जीवों का विकास कैसे हुआ है। फिर डार्विन ने एक सिद्धांत प्रस्तुत किया, प्राकृतिक वर्ण द्वारा जैव विकास, है ना। डार्विन ने क्या किया, एक वहां से लौटने के बाद एक सिद्धांत प्रस्तुत किया कि प्राकृतिक वर्ण द्वारा जैव विकास, ये सिद्धांत इन्होंने प्रस्तुत किया। किसने? डार्विन ने। इसी को बोलते प्राकृतिक चयन का सिद्धांत, है ना। जो पहले वाले में देखो चयन हो रहा था ना, कौवा आ रहा था बिल्कुल ललका ललका को खा डाल रहा था, ललका बीटल को खा रहा था और हरे वाले बीटल को छोड़ दे रहा था, छोड़ का उसको दिख ही नहीं रहा था अंधे को कि हरा बीटल भी है। अगर हरा बीटल भी दिखता होता तो उसको भी खा डालता कौवा।
आंखें निकाल लेता है, ठीक है ना। तो <laughs> इन्होंने सिद्धांत दिया प्राकृतिक वर्ण एवं जैव विकास का, किसने? डार्विन ने। और डार्विन और मेंडल दोनों सेम सेम चल रहे थे, जैव विकास पर ये भी कर रहे थे और वो तो अपना आनुवांशिक लक्षणों पर भी भैया काम कर रहे थे कि लक्षण कैसे आदान प्रदान होते थे। लेकिन ये दोनों आपस में मिले नहीं थे, ये दोनों आपस में एक दूसरे को नहीं जानते थे कि हमारे दोस्त हैं, और कोई ऐसी चीज़ भी नहीं थी जो इनको आपस में जोड़ सके, कोई ऐसी चीज़ नहीं थी। तो क्या हुआ कि यह जो है डार्विन ये नहीं पता कर पाए कि किस विधि द्वारा स्पीसीज के अंदर विभिन्नताएं आई आ रही हैं, लेकिन मेंडल ने यह पता कर लिया था कि विभिन्नता कैसे आई थी, बहुत पहले पता कर लिया था, है ना। तो डार्विन ये नहीं पता कर पाए कि कैसे ये विभिन्नताएं आ रही हैं, इसीलिए मेंडल को अनुवांशिकी का जनक कहा जाता है। Father of genetics, who is father of genetics? Gregor John Mendel father of genetics कहलाते हैं, इसीलिए। और एक बात याद रखना, मेंडल को ना जीते जी वैज्ञानिक की उपाधि नहीं मिली, क्योंकि ये चर्च में पादरी थे इसलिए। और जब ये मर गए कई सालों बाद, कई वैज्ञानिक जब ढूंढ रहे थे ढूंढ रहे थे पता कर पाए तो पता चला अरे मेंडल तो ये बहुत पहले बता गए थे। सोचो, राइट नॉलेज जिन्होंने दिया, जिनका नियम हम आज भी पढ़ते हैं, उस समय उनको वो चीज़ें नहीं मिली। मेंडल एक वैग-, ऐसे वैज्ञानिक है जिनको मरने के बाद नोबेल प्राइज़ से उनको ए, जो है वो किया गया, सम्मानित किया गया, है ना। फिर क्या हुआ, फिर आता है पृथ्वी पर जीवन की उत्पत्ति कैसे हुई। फिर सब लोग इस चीज़ को, इस चीज़ के बारे में समझने लगे कि पृथ्वी पर जीवन की उत्पत्ति कैसे हुई, है ना। ये आपका टॉपिक भी है। तो देखो क्या होता है कि डार्विन भी थे और मेंडल भी थे। डार्विन ने बताया कि पृथ्वी पर सरल जीवों से जटिल स्वरूप वाले जीवों का विकास हुआ। पहले सरल जीव थे, उन्हीं सरल जीवों में क्रमिक परिवर्तन हो रहा था और जटिल जीव बन जा रहे थे, ये डार्विन बता रहे थे। उधर मेंडल भी बता रहे थे कि एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में लक्षणों की वंशानुगति हो रही है, एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में लक्षण जा रहे हैं, लेकिन किसी ने एग्जैक्ट ये नहीं बता पाए कि आखिरकार जीवन की उत्पत्ति अर्थ पे, पृथ्वी पे जीवन कैसे आया, कोई एग्जैक्ट ये नहीं बता पा रहे थे। बता रहे थे बस सरल जीव से जटिल जीव का निर्माण हो, तो सरल जीव कहाँ से आया? एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी का, दूसरी पीढ़ी में लक्षण जा रहे थे, तो एक पीढ़ी कहाँ से आई? हैं? आदम और हव्वा आए थे क्या?
ऐसा जीवों का विकास हुआ। आप देखे होंगे धार्मिक ग्रंथों में बताया जाता है, कोई बोलता है, इसमें कई मतभेद हैं, है ना। ट्वेल्थ में बहुत बड़ा टॉपिक है, बहुत इंटरेस्टिंग है ये। कई लोग बोलते हैं कि यहाँ पर जो जीव थे वो दूसरे ग्रह से उड़ के आ गए हैं। कई लोग बोलते हैं ईश्वर ने पूरी संसार को बना दिया। कई लोग बोलते हैं अल्लाह ने बनाया। कोई लोग बोलते हैं आदम और हव्वा करके ऐसे दो लोग थे, वो बच्चे पैदा करते गए, ढेर सारे जीव बन गए। ऐसा भाई कुछ नहीं था, ठीक है, ऐसा कुछ भी नहीं था। अपनी साइंस बोलती है कि जीवों का विकास के लिए हैरल्ड मिलर और हैरल्ड यूरे दो प्रयोग करते हैं, उस प्रयोग से कुछ ना कुछ पता चलता है। उस प्रयोग को हम लोग यहाँ पे पढ़ने वाले हैं। हैरल्ड और यूरे, मिलर और यूरे दो जो वैज्ञानिक थे, ये दोनों वैज्ञानिक जेबीएस हेल्डेन, किसके? जेबीएस, जेबीएस हेल्डेन के शिष्य थे। क्योंकि हेल्डेन जो वैज्ञानिक थे ये थे तो ब्रिटिश, क्या थे? ब्रिटिश, लेकिन इन्होंने बाद में इनको भारत की नागरिकता मिल गई थी, भारत आके रहने लगे थे, है ना। तो जेबीएस हेल्डेन ने सन 1929 को एक स्टेटमेंट पास करते हैं और बताते हैं कि पृथ्वी पर, है ना, पृथ्वी की सर्वप्रथम यहां पर जो जीव सर्वप्रथम उत्पत्ति हुए हैं उन सरल अकार्बनिक अणुओं से जीवों की उत्पत्ति हुई है जो पृथ्वी पर, पृथ्वी की उत्पत्ति के समय बने थे। यानी कि पृथ्वी पर जीवों की उत्पत्ति उन सरल अकार्बनिक अणुओं से हुई है। किन अकार्बनिक अणुओं से? उन अकार्बनिक अणुओं से हुई है जो पृथ्वी की उत्पत्ति के समय थे। तो पृथ्वी की उत्पत्ति के समय कौन से अकार्बनिक अणु थे, इसके बारे में कुछ भी नहीं बता पाए कौन? हेल्डेन ने। फिर क्या हुआ, इन्होंने कल्पना किया और बताया कि पृथ्वी का उस समय का वातावरण वर्तमान समय के वातावरण से बिल्कुल भिन्न था। आज का जैसे वातावरण है इस वातावरण से भिन्न था पहले का वातावरण, जब जीवों का विकास हुआ, जीवों की उत्पत्ति हुई। इन्होंने इतना ही बताया। और एक चीज और ये बताते हैं, हाँ बताते हैं कि सर्वप्रथम प्राथमिक जीव अन्य रासायनिक संश्लेषण द्वारा उत्पन्न हुए होंगे। कंफर्म किसी ने नहीं किया, इन्होंने कुछ भी नहीं कंफर्म कर पाए, बाकी सारी कुछ ना कुछ चीजें ये बता गए। फिर इनके दो वैज्ञानिक थे, मिलर और यूरे, इनके दो शिष्य थे, जो है हेल्डेन के शिष्य थे मिलर और यूरे। फिर ये मिलर और यूरे प्रयोग करते हैं और वो प्रयोग करके फिर सारी चीज़ों को समझाते हैं। उनके प्रयोग को हम लोग मिलर और यूरे का प्रयोग के नाम से जानते हैं और ये बहुत इंपॉर्टेंट आपका प्रयोग है, अक्सर पूछा जाता है एग्जाम में, है ना, बहुत इंपॉर्टेंट है ये। यहाँ से क्वेश्चन पूरा क्वेश्चन में उठा लिया जाता है। तो मैं इसको मिटाता हूं। अब हम लोग पढ़ने वाले हैं मिलर और यूरे का प्रयोग।
तो यहाँ पर हम लोग देखने वाले हैं कि स्टैनले एल मिलर, मिलर का पूरा नाम क्या है? स्टैनले एल मिलर और हैरल्ड सी उरे, ठीक है, हम लोग बेसिकली यूरे बोल देते हैं, not Urey. Again Stanley L Miller तथा हैरल्ड सी यूरे का प्रयोग, ये लोग एक प्रयोग करते हैं और एक हेल्डन नामक एक ब्रिटिश वैज्ञानिक होते हैं जो कि ये इनके शिष्य रहते हैं, है ना। हैर-, हेल्डन जो थे उनके ये शिष्य थे दोनों, मिलर और उरे, ठीक है। ये एक प्रयोग करते हैं। प्रयोग क्या करते हैं? सबसे पहले सर्वप्रथम मिलर और यूरे एक बड़ा सा फ्लाक्स लाते हैं। और वो फ्लाक्स कितने लीटर का रहता है? 5 लीटर का एक फ्लाक्स लाते हैं। कहाँ है देखो भैया, हाँ 5 लीटर का एक फ्लॉक्स ले आते हैं, समझना बिल्कुल। अब इमेजिन करो कि मिलर और यूरे बैठे हैं, अब 5 लीटर का फ्लाक्स ऐसे ले आए हैं। अब तुम ये सोचो कि 5 लीटर फ्लास्क खाली तो रहेगा नहीं, कोई फ्लास्क ले आएगा तो उसमें मछली पाल लेगा, पानी डाल के मछली उसमें चलेगी, दिखेगी, अच्छा लगेगा, उसे मजा आएगा, है ना। अब लेकिन मिलर और यूरे मछली नहीं पालने के लिए लाए थे, करे क्या, 5 लीटर का फ्लास्क लाए और उसमें मीथेन, अमोनिया, मीथेन और हाइड्रोजन, क्या है, अमोनिया, मीथेन और हाइड्रोजन। ये लिखते भी चलो ऐसे ही कि मिलर और यूरे ने सर्वप्रथम 5 लीटर का फ्लास्क लिया, उसमें अमोनिया, मीथेन और हाइड्रोजन दो अनुपाते दो अनुपाते एक के अनुपात में मिलाया और साथ ही उसमें जलवाष्प भी मिलाया। देखिए मी-, ammonia, methane, sorry methane, N H three ammonia, H two hydrogen और एच टू ओ जल, जलवाष्प को मिलाया, जलवाष्प को मिलाया और इसमें प्राचीन वातावरण उपलब्ध कराया। प्राचीन वातावरण मतलब जब <coughs> जब सबसे पहले पृथ्वी पर जीवों की उत्पत्ति हो रही थी, पृथ्वी इतनी गर्म थी, है ना, और ज़्यादा कोई गैसें नहीं थी, कोई रह, रह ही नहीं पाता, कोई रहता जल के छुन्न मस्ता ऊपर चला जाता, है ना। इसलिए बहुत मतलब प्राचीन वातावरण जो सबसे पहले का वातावरण था, आज का वातावरण तो बहुत नॉर्मल है, ठीक है, आज का वातावरण सबसे नॉर्मल है, लेकिन प्राचीन वातावरण बहुत खतरनाक था। तो प्राचीन वातावरण इसने उत्पन्न कराया, किसने? मिलर और उरे ने। फिर इन्होंने 800 डिग्री सेल्सियस तापमान तक इसको गर्म किया और एक हफ्ते तक ये प्रयोग कितने सप्ताह तक चला? तो एक सप्ताह तक ये प्रयोग चला। और फिर इससे निष्कर्ष क्या निकला? जो प्रयोग चलता है तो उससे जाहिर सी बात है कुछ ना कुछ निष्कर्ष निकलता है। तो जब कार ये देखिए जैसे मी-, अब मीथेन है, अमोनिया है, हाइड्रोजन है, जलवाष्प है, फिर मी-, मिलर और यूरे ने क्या किया, इलेक्ट्रोड लगा दिया <coughs> है ना, इसके अंदर बिजली पैदा करने के लिए, क्योंकि उस समय क्या था, आकाशीय बिजली भी तो गिर रही थी, तापमान 800 डिग्री सेंटीग्रेड था, 800 से 1000 डिग्री सेंटीग्रेड के बीच में, लेकिन उस समय आकाशीय बिजली भी तो गिरती थी, धम धम हर जगह गिर जाती थी, तो उसको आकाशीय बिजली को गिराने के लिए इन्होंने एक उपाय कर लिया और इन्होंने दो इलेक्ट्रोड को फिट कर दिया। अब फिर यहाँ से बढ़िया ये बिजली गिरा रहे हैं, कभी टेम्परेचर, कभी बिजली गिरा रहे हैं, फिर बिजली गिरा रहे हैं, फिर बिजली गिरा रहे हैं, ऐसे ये कर रहे हैं। जब करते गए तो यहाँ पर गर्म माहौल था, तो यहाँ पे संघनित्र लगा दिए ठंडा करने के लिए, है ना। संघनित्र में एक तरफ से जल आता है और दूसरी तरफ से जल जाता है, है ना। संघनित्र लगाए तो यहाँ पर जो जल बना, है ना, यहाँ पर जो इन गैसों के मिश्रण से सिर्फ देखो कार्बन था यहाँ पे, हाइड्रोजन था, नाइट्रोजन था। देखो ये जैसे ये कार्बन है, ये हाइड्रोजन है, ये नाइट्रोजन है, और नाइट्रोजन ऑक्सीजन का एक छोटा सा अणु भी है, है ना, लेकिन वो जल के साथ मिक्स है, ये याद रखना। ऑक्सीजन का स्वतंत्र अणु नहीं था जैसे आज की ऑक्सीजन ऐसे ले लिए, ये ऑक्सीजन नहीं थी, है ना, जल के साथ थी। तो इतने अणुओं से जब बना धीरे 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 धीरे, तो इनसे जो बन रहा था, आकाशीय बिजली गिर रही थी, सारी चीजें चल रही थी, इनसे जो बन रहा था उस जल को वो मिलर और यूरेन एकत्र कर रहे थे। ये देखो ब्लू कलर से इसको एकत्र कर डालें, ब्लू कलर से क्या किए, इसको एकत्र कर डालें। और इसमें इन्होंने ये देखा कि देखो कार्बन जैसे है, है ना, देखा पंद्रह प्रतिशत कार्बन कार्बनिक यौगिक में बदल गया है, है ना। यहाँ पे जो पंद्रह प्रतिशत जो कार्बन था वो कार्बनिक यौगिक में बदल गया है। अब देखो क्या था, ये जो इन जल मिला, इस जल का जब इन्होंने विश्लेषण किया, है ना, अध्ययन किया, तो उन्होंने बताया कि इस जल में अमीनो अम्ल और प्रोटीन के अणु भी हैं। क्या है? अमीनो अम्ल यहां पर आ गए, प्रोटीन के अणु। कैसे आ गए अमीनो अम्ल और प्रोटीन के अणु, बताओ? तो सब लोग विचित्र रह गए, भाई कैसे आ गए, कैसे आ गए, बताना बताना बताना। तो बताएं कि देखो पहले का जो प्राचीन वातावरण था, आकाशीय बिजली गिर रही थी, इतनी चीजें हमारे पास थी, तो इससे धीरे धीरे करके अमीनो अम्ल का निर्माण हुआ, प्रोटीन के अणु का निर्माण हुआ, ठीक है। फिर धीरे धीरे करके धीरे धीरे यही बढ़ता गया और निर्माण, अमीनो अम्ल से प्रोटीन का निर्माण होता है ना, प्रोटीन के अणु छोटे छोटे बनने लगे, है ना, ग्लूटामिक एसिड बनने लगे। हाँ, और एक चीज में और है, <coughs> है ना, ग्लाइसिन, एलिनिन, ग्लूटामिक एसिड, ये सब बनने लगे इसमें। ग्लाइसिन, एलिनिन, एस्पार्टिक एसिड है एक, एस्पार्टिक एसिड, फिर है ग्लूटामिक एसिड, ग्लूटामिक एसिड, ये सब बनने लगे इसमें। फिर धीरे धीरे करके किसी जीव का निर्माण हुआ, और वो जीव कैसा था, तो वो जीव था वायरस। वायरस क्या है? वायरस सजीव और निर्जीव की निर्जीव की कड़ी है। Virus is living and non non living things chain, है ना। सजीव और निर्जीव के बीच की कड़ी, ना ही ये सजीव है ना ही ये निर्जीव है, है ना। तो इससे करके ऐसा मिलर और यूरे ने प्रयोग कर दिया। अगर इनका प्रयोग आप लिखना चाहें तो लिख सकते हैं ऐसे कि स्टैनले मिलर ने अपने आचार्य हैराल्ड यूरे की देखरेख में एक साधारण सा प्रयोग किया, जिसमें उन्होंने पाँच लीटर के एक फ्लास्क में जलवाष्प, अमोनिया, मीथेन व हाइड्रोजन को मिलाया और टंगस्टन के इलेक्ट्रोड द्वारा इनको जोड़ करके आकाशीय बिजली देने के लिए उसको तैयार कर लिया। ठीक है, इसके बाद मिलर यह सिद्ध कर देते हैं, क्या करते हैं मिलर यह सिद्ध कर देते हैं कि कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन और नाइट्रोजन के अणु से विभिन्न जैविक रूप से महत्वपूर्ण जैविक कंपाउंड का निर्माण हो जाता है, है ना। ये विभिन्न जैविक स्वरूप जो थे इनसे महत्वपूर्ण जैविक कंपाउंड का निर्माण हो जाता है, ये इन्होंने सिद्ध कर दिया कि इन्हीं से ही ये सरल सरल जैसे वो थे, इन्हीं से जटिल कार्बनिक यौगिक का निर्माण हो गया। सरल कार्बनिक यौगिक थे लेकिन इन्हीं से जटिल कार्बनिक यौगिक का निर्माण हो जाता है, ये इन्होंने सिद्ध कर दिया। मिलर ने एक सप्ताह के पश्चात एकत्रित हुए द्रव्य का रासायनिक विश्लेषण किया तो उसमें अमीनो एसिड, प्रोटीन और glycine, alanine, aspartic acid, glutamic acid तथा दूसरे जटिल कार्बनिक यौगिक भी उसमें उपस्थित रहे। इसके बाद इसके आगे जीवन की उत्पत्ति की आधुनिक विचारधारा का समर्थन विषाणु द्वारा किया गया, जो जैव या अजैव के बीच की कड़ी है। सबसे पहले बताया गया कि यहाँ पे विषाणु बना, वायरस बना, <laughs> क्योंकि वायरस सजीव और निर्जीव के बीच की कड़ी है। तो इस चीज को इन्होंने बताया और ये था इनका प्रयोग, मिलर और यूरे का प्रयोग बहुत इंपॉर्टेंट है। अब देखो बहुत कुछ जानने को मिला यहाँ पे। सबसे पहले के वातावरण में सिर्फ इतना ही था, इतना ही, इसी से धीरे धीरे इसका निर्माण हुआ, ग्लाइसिन, अमीनो, फिर धीरे धीरे देखो क्या निर्माण हुआ, धीरे धीरे विषाणु, फिर बैक्टीरिया, फिर एक कोशिकी जीव, दो कोशिकी, ऐसे करके धीरे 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 तक देखते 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 आज की डेट में देखो एक वेल मेंटेन्ड है ना, हाईटेक बॉडी वाला एक इंसान तुम्हारे सामने खड़ा है। सोचो कैसे ये जो प्रक्रिया है जैव विकास की, निरंतर चलने वाली, धीरे धीरे और निरंतर चलने वाली ये प्रक्रिया है। सोचो यहां से ही हमारा निर्माण हुआ है, इन्हीं का, इससे कार्बन से, हाइड्रोजन से, नाइट्रोजन, नाइट्रोजन से और ऑक्सीजन से, बस ये चार चीजों से निर्माण हुआ है। <laughs> बोल सकते हैं ना, क्योंकि इन्हीं से इसका निर्माण हुआ, इसी से फिर धीरे धीरे करके हमारा शरीर बनता गया और भी जानवर बनते गए। तो ये था आपका मिलर और यूरे का प्रयोग। मुझे उम्मीद है आपको समझ आया होगा और पढ़ के बहुत मजा आया होगा। तो चलिए आज की क्लास यहीं तक, पढ़ते रहिए, मेहनत करते रहिए। Wish you all the best, thank you.